हा एकच महात्मा विश्वाच्या पाठीवर आतापर्यंत होऊन गेलाय की ज्यांनी विवाहोत्तर ब्रह्मचर्याचं पालन करून स्वतः.
आज हम देखेंगे ये balloon pump कैसे वर्क करता है। इस पंप को पीछे से हवा अंदर जाने के लिए आठ होल्स दिए गए हैं और इनको फ्लिप रबर से कवर किया है। उसके कारण हवा सिर्फ एक ही डायरेक्शन में अंदर जा सकती है, वो बाहर नहीं आएगी। अब हम इसे खोलते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं ये हमारा डिलीवरी पोर्ट है। मीन्स यहाँ से हवा कंटिन्यूअसली बाहर आती है और बलून फूलता है। इस पाइप का दूसरा एंड रिंग मैकेनिज्म को कनेक्ट है। यहाँ आप देख सकते हो कि पाइप इस पहले प्लेट को कनेक्ट है और वो प्लेट दूसरी प्लेट को कनेक्ट है। दोनों प्लेट में जो गैप है वहाँ से हवा उस पाइप में जाती है। अब देखते हैं रिंग का क्या यूज़ है। लेकिन उससे पहले हम एक अजम्पशन करेंगे कि अगर ये पार्ट एज ए सेपरेटर का काम करेगा तो ये है सेक्शन ए और ये है सेक्शन बी। अब देखते हैं रिंग का क्या यूज़ है। अगर हम इसे आगे खींच रहे हैं तो ये रिंग नीचे वाली प्लेट पे चिपक कर सेक्शन ए की हवा अंदर भेजती है और अगर हम इसे पीछे की ओर पुश करते हैं तो वो रिंग ऊपर की प्लेट को चिपक कर सेक्शन बी की हवा बाहर भेजती है। ये रिंग की मूवमेंट सिलेंडर वॉल के फ्रिक्शन से होती है। इस तरह से सिलेंडर और रॉड के कंटिन्यूअस मूवमेंट से हम बलून फुला सकते हैं। तो आपको क्या लगता है, इस सेक्शन का पंप में क्या रोल हो सकता है? मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। धन्यवाद।